हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं baingan ke pakode. baingan ke pakode खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये सुनने में तो नाम थोड़ा अजीब लगता है baingan ke pakode, लेकिन जब आप इसको बनाएंगे खाएंगे तो सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। तो चलिए baingan ke pakode की रेसिपी शुरू करते हैं।
baingan ke pakode बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक गोल बैंगन ले लिया है। baingan ke pakode बनाने के लिए आप गोल ही बैंगन लें, इसमें baingan ke pakode इससे बहुत अच्छे बनते हैं। अब हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, बीच में से कट कर लेंगे इस तरह से, और फिर से जो दो पार्ट हैं इसको फिर से दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। और इस तरह से हम इसके पतले पतले जो साइड, जो थोड़ी चौड़ी साइड है उस तरह से हम लेके इसके पतले पतले स्लाइसेस काट लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें एकदम पतले पतले स्लाइस काटने हैं इसके। ज़्यादा थिक स्लाइस रखेंगे तो पकोड़े जो हैं वो थोड़े अच्छे नहीं लगेंगे और crispy नहीं बनेंगे। तो इस तरह से पतला स्लाइस काटना है हमें। देखिए इसकी थिकनेस एकदम इस तरह से होनी चाहिए। अगर आपके पास पोटैटो स्लाइसर है तो आप इसको पोटैटो स्लाइसर से भी स्लाइस कर सकते हैं। इस तरह से पतले पतले स्लाइस काट लेंगे। जब तक ये थोड़ी चौड़ाई रहती है बैंगन की तब तक हम इसके काट लेंगे, और जैसे फिर इसकी कट करते करते इसकी चौड़ाई कम हो जाएगी तो हम इसको साइड में रख देंगे। इसी तरह से मैंने बैंगन के सारे पकोड़े काट लिए हैं, ये पकोड़े सॉरी स्लाइस काट लिए हैं। और ये जो बैंगन है इसे हम सब्ज़ी में यूज़ कर लेंगे। जितने ही ब्रॉड साइज़ हैं उसी के हम ये पकोड़े के प्ली निकाल लेंगे, स्लाइसेस निकाल लेंगे। और इसको पानी में अच्छे से डिप कर देंगे पाँच मिनट तक। तब तक हम अपना बैटर रेडी कर लेते हैं। बैटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी बेसन ले लिया है। इसमें डाल देंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से जो पकोड़े हैं वो बहुत crispy बनते हैं। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है। और इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच, आधा चम्मच हल मिर्ची पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, और एक चम्मच यहाँ पे मैंने ले लिया है ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को पीस लिया है और उसका पेस्ट बना लिया है। आप लहसुन नहीं खाते हैं तो उसको स्किप कर सकते हैं। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक इसका बैटर बना लेंगे। पानी शुरू में हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे जिससे कि जो हमारा बैटर है उसमें लम्स नहीं पड़ेंगी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर बनाएंगे। बैटर हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो बैटर की कंसिस्टेंसी हम मैनेज करते रहेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल डाल के। पहले लम्स निकाल देंगे इसकी और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक लम्प फ्री बैटर बना लेंगे।
अच्छे से इसको मैश करते रहेंगे। हम इसको जितना फेंटेंगे हमारे पकोड़े हैं जो वो उतने ही crispy और क्रंची बनेंगे। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा बैटर डालते हुए बैटर थोड़ा स्मूथ होने लगा है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसका बैटर बना लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की होनी चाहिए और इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे। यहाँ पे मैंने फेंट लिया है इसको दो तीन मिनट तक और इसमें अब कोई लम्स भी नहीं है और हमारा जो बैटर है वो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए baingan ke pakode बनाने के लिए हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए कि जब हम इसमें बैगन के स्लाइस को डिप करें तो अच्छे से इसमें कोट हो जाए। तो चलते हैं पकोड़े बनाने के लिए। तो जो बैगन हमने पानी में भिगाए थे इसको निकाल लेंगे किसी चलनी में या किसी प्लेट में निकाल लेंगे, जिससे कि जो एक्स्ट्रा पानी है वो इसमें से निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने तेल रख दिया था पकौड़े बनाने के लिए। अब देखिए जो हम एक बैगन का स्लाइस लेंगे और इसको इस तरह से बैगन बैटर में डिप कर लेंगे। इस तरह से डिप करेंगे जो बैटर है वो अच्छे से बैगन में कोट हो जाना चाहिए और बैगन के ये बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होनी चाहिए कि वो बिल्कुल बैगन पे कोट हो जाए। बहुत ज़्यादा पतली रखेंगे तो ये कोट नहीं हो पाएगा और जो स्लाइस है उस पर बेसन नहीं चढ़ पाएगा। तो इस तरह से बैगन के स्लाइस को बेसन में कोट करते हुए हम गरम तेल में डाल लेंगे। तेल मीडियम गरम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा खौलता हुआ भी नहीं होना चाहिए और बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए। इस तरह से हम बैगन को इसमें डिप करेंगे और अच्छे से कोट कर देंगे चारों तरफ से और इसको तेल में डाल देंगे। अगर बैटर आपका पतला हो जाएगा तो जो बैगन है उस पर ये बेसन कोट नहीं हो पाएगा। तो कंसिस्टेंसी का ध्यान इसमें रखना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है कि बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए कि वो पकोड़े के बैगन के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं, जितना भी आपकी कढ़ाई में आए उतनी बार में आप एक पीसेस डाल सकते हैं और इसको अच्छा ब्राउन होने तक हम इसमें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए पलट पलट के इसको सेकते रहेंगे। जो हमने इसमें चावल का आटा मिलाया है उस वजह से ये बहुत ज़्यादा crispy बनते हैं और बैगन जो होते हैं वो फ्राई करने के बाद अंदर से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये पकोड़े ऊपर से बहुत ज़्यादा crispy और अंदर से सॉफ्ट लगते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इन पे अच्छा सा कलर आ जाए तब तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कैसे तेल में डालते ही ये किस तरह से फूल जाते हैं। baingan ke pakode अच्छे बनाने के लिए आपको सबसे बैटर का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बैटर की कंसिस्टेंसी कैसी है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी तो आपके जो पकोड़े हैं वो ऊपर से हार्ड बन जाएंगे और अगर बैटर बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो ये पकोड़े अच्छे से बेसन इस पर कोट नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है इस पर। एक बैच को फ्राई करने में दो से तीन मिनट लग जाते हैं। तो हम इसको निकाल लेंगे।
इसे आप किसी टिश्यू पेपर पे या किसी छन्नी में इसको निकाल सकते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है इसके ऊपर। इसी तरह से मैं अपने बाकी के पकौड़े भी तल लूँगी। इस तरह से इन पे ब्राउन कलर आ जाने तक हमें इसे फ्राई करना है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है इस पर। और ये हमारे सारे baingan ke pakode बन के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं baingan ke pakode और ये देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और कलर भी इन पे बहुत अच्छा आया है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको एक बैंगन का पकौड़ा काट के दिखाती हूँ कि ये ऊपर से कितना crispy होता है। ये देखिए कितना crispy है ये एकदम, और अंदर से जो बैंगन है वो कितने पतला स्लाइस काटा हुआ है और ये अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगता है और ऊपर से बहुत ज़्यादा crispy. तो आज की अगर मेरी बैंगन के पकौड़ों की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें। Thank you.